सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। जय माता दी। माता रानी की कृपा माता के सभी भक्तों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, आज नवरात्र का पांचवा दिन है। पांचवा दिन माँ दुर्गा जी के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। इनकी उपासना नवरात्र के पांचवें दिन की जाती है। भगवान स्कंद कुमार कार्तिकेय नाम से भी जाने जाते हैं। ये प्रसिद्ध देवासुर संग्राम में देवताओं के सेनापति बने थे। इन्हीं भगवान स्कंद की माता होने के कारण माँ के इस पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। कमल के आसन पर विराजमान होने के कारण इन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है। स्कंद माता की उपासना से बाल रूप स्कंद भगवान की उपासना स्वमेव हो जाती है। यह विशेषता केवल इन्हीं को प्राप्त होता है, अतः साधक को स्कंद माता की उपासना की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए। नवरात्र के पांचवें दिन का शास्त्रों में पुष्कल महत्व बताया गया है। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में स्थित होता है। माता स्कंद माता की पूजा सभी बारह राशियों के लिए शुभ है, विशेषकर मकर और कुंभ राशि के लिए उत्तम है। माता का शुभ रंग क्या है? तो देवी स्कंद माता को लाल और स्वर्ण आभा वाला रंग प्रिय है, इसलिए इस दिन जातक पूजा के समय लाल, गुलाबी और पीत रंग के वस्त्र धारण करें। माँ स्कंद माता की अर्चना करने से जातक के घर में संतान की वृद्धि होती है। इसके अलावा जातक राजभय से मुक्त रहता है। सूर्य मंडल की अधिष्ठात्री होने के कारण माँ स्कंद माता की पूजा से साधक का मुखमंडल तेज और कांति से चमक उठता है। दसों महाविद्या और नौ दुर्गा जातक पर प्रसन्न होती है। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी।